नमस्कार, फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आप लोग के बीच लेकर के आए हैं हिंदी के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आंसर। जो भी स्टूडेंट पार्ट वन के या पार्ट टू के हैं और यदि आप लोगों ने ऑनर्स में हिंदी सब्जेक्ट लिए हुए हैं या फिर सब्जेक्ट यहाँ पे सब्सिडरी सब्जेक्ट में लिए हुए हैं हिंदी को, तो उसके लिए यहाँ पे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आज का ये वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज मैं आप लोग को टॉप क्वेश्चन करवाने वाला हूँ जो कि आप लोग को हिंदी में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आप लोग यदि जो भी student B A, B S C, B com जो भी आओ, वहाँ पे सभी का हिंदी सेम ही होता है, हिंदी पेपर। तो इसीलिए आज की ये वीडियो आप लोग सभी के लिए इम्पोर्टेंस होने वाली है, इसलिए वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि यदि आप लोग एक बार देख लेते हो तो आप लोग को बहुत से यहाँ पे हेल्प मिलेगा एग्ज़ाम देने में। तो चलिए देखते हैं कि आप लोग का कौन सा यहाँ पे क्वेश्चन है और किस प्रकार का पूछा जाएगा। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा अंत तक। उससे पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग सभी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पे आप लोग को Munger university से रिलेटेड हर एक जानकारी सबसे पहले दी जाती है। तो यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न है कि अंग्रेजी के लिए लंगड़ी शब्द का प्रयोग किसने किया। ये आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हिंदी एग्जाम में आप लोगों को पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आप लोग यदि एक बार देख लेते हो तो आप लोगों को बहुत सारे ऐसे प्रश्न होंगे कि जो आप लोग सुनने से ही आप लोग को याद रह जाएगा, तो इसलिए आप लोग अच्छे से देखिएगा। तो अंग्रेजी यहाँ पे बताया जा रहा है प्रश्न में कि अंग्रेजी के लिए लंगड़ी शब्द का प्रयोग किसने किया। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा महात्मा गांधी ने किया था। और अगला जो प्रश्न है वो है विनोबा भावे का बचपन का क्या नाम था। तो विनोबा भावे का बचपन का जो नाम था वो था विनायक भावे। क्या था? विनायक भावे। और अगला जो प्रश्न था तो सर्वे सुखिन संतु किसकी वाणी है। ये सर्वे सुखी संतु किसकी वाणी है। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्राचीन ऋषियों की। क्या हो जाएगा? प्राचीन ऋषियों की। अगला जो प्रश्न है कि दधी कादो, दधी कादो क्या है। यह एक त्यौहार है, जन्माष्टमी का दिन अनुष्ठान है। ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है कि राजेंद्र बाबू पर बचपन से किस चीज़ का प्रभाव पड़ा था। राजेंद्र बाबू, राजेंद्र जो बाबू था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उस पे बचपन पर बचपन से ही किस चीज़ का प्रभाव पड़ा था। तो उसका जो भी यहाँ पे प्रभाव पड़ा था वो रामायण पाठ का था। मैं आप सबको बता दूं कि यदि आप लोग इनका जो भी लॉन्ग क्वेश्चन होता है यदि आप लोग वो पढ़ लेते हो विनोबा भावे, ये जो हिंदी टाइप के क्वेश्चन है वो आप लोग यदि एक बार रीड कर लेते हो ना सभी, तो आप लोग का जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है वो आप लोग सारा यहाँ पे का जो भी आप लोग ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे वो सारा आप लोग कवर कर लेंगे। तो हो सके तो आप लोग जो भी आप लोग का लॉन्ग क्वेश्चन है यदि आप लोग के पास अवेलेबल है तो आप लोग वो भी पढ़ लें। ये नहीं कि आप लोग सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप ही क्वेश्चन पढ़ें, उसे पढ़िएगा तो आप लोग का सारा यहाँ पे कवर हो जाएगा।
जो अगला प्रश्न जो है कि बिसाती किसे कहते हैं? बिसाती तो सिंदूर, टिकुली आदि बेचने वाले को बिसाती कहते हैं। क्या कहते हैं? बिसाती। सिंदूर जो बेचता है और जो टिकली बेचता है उसी को यहाँ पे बिसाती कहते हैं। अगला जो प्रश्न है कि चूड़ीहार किसे कहते हैं? तो चूड़ी बेचने वाले को चूड़ीहार कहते हैं, ये सभी लोग जानते हैं। अगला जो प्रश्न है कि किस त्यौहार को जमींदारों का त्यौहार माना जाता है? दशहरा। जो दशहरा यानी कि जो भी आप लोग का दशहरा का त्यौहार होता है वो आप लोग का जो त्यौहार होता है वो जमींदारों का त्यौहार माना जाता है। फिर जो अगला प्रश्न है यहाँ पे पहलम क्या है? पहलम ये जो मुस्लिम का जो त्यौहार होता है उसी को यहाँ पे कहा जाता है। यहाँ पे तजिया का विसर्जन यात्रा उन्हीं को कहा जाता है पहलम। अगला जो है वास्को डी गामा किसकी मदद से हिंदुस्तान आया था? यहाँ पे जो आप लोग को पूछा जाएगा तो इसका जो भी राइट आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर वो हो जाएगा भारतीय खलासी की मदद से। क्या हो जाएगा? भारतीय खलासी की मदद से आया था वास्को वास्को डी गामा भारत। अगला जो प्रश्न है पूर्व और पश्चिम में हमारी सरहद किस देश से जुड़ी है? पूरब और पश्चिम, तो पूरब और पश्चिम में हमारी सरहद जो जुटी हुई है वो ब्रिटेन के समुद्री अधिराज्य से जुटी हुई है। तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला जो प्रश्न है मनुष्य का सबसे बड़ा स्वार्थ क्या है? मनुष्य का जो सबसे बड़ा स्वार्थ होता है वो क्या है? तो मनुष्य का सबसे बड़ा स्वार्थ है मोक्ष, जिसको कहते हैं मोक्ष। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो मोक्ष हो जाएगा। और अगला प्रश्न है क्या मानव संस्कृति अविभाज्य है? इसका हो जाएगा हाँ। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा हाँ। अगला जो है प्रश्न कि फंक्शनल हिंदी को हिंदी में क्या कहते हैं? तो इसका जो भी राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फंक्शनल हिंदी को प्रयोजनक मूलक हिंदी कहते हैं, प्रयोजनक मूलक हिंदी कहते हैं। अगला प्रश्न है कि कार्यालयी हिंदी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? तो कार्यालयी हिंदी को अंग्रेजी में ऑफिशियल हिंदी और ड्राफ्टिंग कहते हैं, ड्राफ्टिंग कहते हैं। इनका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑफिशियल हिंदी व ड्राफ्टिंग कहते हैं। यहाँ पे अगला जो प्रश्न है कि आज श्रव्य और दृश्य मीडिया के रूप में क्या चल रहा है? तो दूरदर्शन टीवी चल रहा है और क्या चल रहा है। अगला जो प्रश्न है कि मशीनी भा, भाषा के रूप में हिंदी किसके माध्यम से कार्य करती है? तो कंप्यूटर के माध्यम से काम करती है। जिस भाषा से अनुवाद किया जाता है उसे क्या कहते हैं? अनुमोदित कहते हैं। अनुवाद को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ट्रांसलेट कहते हैं। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, जो भी आप लोग हिंदी सब्जेक्ट या जो भी ऑनर्स पेपर लिए होंगे बहुत ही इजी क्वेश्चन आते हैं इनमें, और आप लोग अच्छे से यदि देख लेते हो तो आप लोग को बहुत सारे कवर हो जाएंगे हिंदी के प्रश्न। और अगला जो प्रश्न है कि संपादित पुस्तक भाषा प्रयोग में साहित्य की किस विधा से संबंधित रचनाएं हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा निबंध से संबंधित रचनाएं हैं। भाषा के प्रयोग के संपादक का नाम लिखें, जो भाषा के संपादक थे उनका नाम लिखें। इसका जो हो जाएगा प्रो डॉक्टर रामवीर शर्मा एवं प्रो डॉक्टर नृपेंद्र प्रसाद वर्मा, ये दो हो जाएगा। अगला जो प्रश्न है कि भाषा प्रयोग के प्रकाशक का नाम लिखें, भाषा के प्रकाशक। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भारत बुको डिपो सुजागंज भागलपुर टू।
अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी का जन्म कहाँ हुआ था? ये तो आप लोग सभी लोग जानते ही होंगे, गुजरात में हुआ था, पोरबंदर में हुआ था, कठियाबाड़ में हुआ था। बहुत सारे ये ऐसे कैंडिडेट हैं, सभी को पता होगा, तो ये इजी क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि महात्मा गांधी का पूरा नाम लिखें। ये आप लोग जानते होंगे, मोहनदास करमचंद्र महात्मा गांधी, ये सभी को पता होगा। अगला प्रश्न है कि भूदान आंदोलन का प्रेरणा किसे माना जाता है? तो आचार्य विनोबा भावे को। कालिदास ने रघुवंश महाकाव्य में किसकी गौ सेवा का वर्णन किया? तो राजा दिलीप की की थी। किसका किया था? राजा दिलीप की। अगला जो प्रश्न है, अगला जो प्रश्न है कि संविधान का सभा अध्यक्ष किसे बनाया गया था? संविधान का सभा का अध्यक्ष, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया था। बापू के कदमों में नामक कृति किसकी रचना है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का ही है। और जीरादेई कहाँ का स्थित है? जीरादेई जो गांव है वो कहाँ स्थित है? तो बिहार के वैशाली में स्थित है। ये आप सभी को अच्छे से याद रख लेना है। अगला जो प्रश्न है कि भूदान आंदोलन का प्रेरणा किसे माना गया है? तो विनोबा भावे को। और ये सॉरी, ये आप लोग को जैसे ही मैंने आप सभी को क्वेश्चन कराया ये वही सेम क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आप सभी को यहाँ पे बात कर लेते हैं। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि ये क्वेश्चन बहुत ही ईजी है। यदि आप लोग यहाँ से एक बार देख लेते हो तो आप लोग का जो भी प्रश्न आएंगे वो आप लोग को अच्छे से यहाँ पे कवर हो पाएंगे, यदि आप लोग देख लेते हो। अगला जो प्रश्न है कि तुलसीदास की रामायण का क्या नाम है? तो इसका जो भी राइट आंसर हो जाएगा रामचरितमानस है। कैथी का क्या तात्पर्य है? तो कैथी का तात्पर्य एक लिपि से है जो देवनागरी लिपि में है, लिखी जाती है और अक्षरों के माथे पर रेखा नहीं दी जाती है, उसे कहते हैं हम कैथी लिपि। कैथी लिपि यानी कि जो भी आप लोग लिखेंगे उस पर जो टेढ़ीर दिया जाता है, लेकिन उसको, उसको यहाँ पे नहीं दिया जाता, उसी को कैथी कहा जाता है। राष्ट्रभाषा का प्रचार एक राष्ट्रीय कार्यक्रम है, यह किसका कथन है? तो इसका जो भी राइट आंसर हो जाएगा वो काका कालेलकर हो जाएगा, काका कालेलकर। अगला जो प्रश्न है कि लोकमाता नायक यात्रा विवरण किसकी रचना है? तो काका कालेलकर का ही है। अगला जो प्रश्न है कि आपकी पाठ्यपुस्तक में संकलित किस रचनाकार का जन्म वाराणसी में हुआ था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संपूर्ण नंद, संपूर्णानंद का, संपूर्णानंद का। अगला जो प्रश्न है काका कालेलकर की कौन सी रचना आपकी पुस्तक में है? तो इसका जो हो जाएगा अहिंसा का अभिनव क्षेत्र, अहिंसा का अभिनव क्षेत्र। अगला जो प्रश्न है कि आपकी पुस्तक में शामिल कौन सी रचनाकार कभी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे? तो डॉक्टर संपूर्णानंद। मैं आप सभी को बता दूं कि जो भी आप लोग का यहाँ पे प्रश्न आते हैं, जो भी आप लोग का लेखक होता है वो लेखक का यहाँ पे नाम पूछा जाता है, जो भी आप लोग का हिंदी प्रश्न में आते हैं। तो लेखक का नाम आप सभी को याद कर लेना। और जो भी जो भी आप लोग का पुस्तक है, यानी कि जो कौन कौन से अथी कवि ने आप लोग का पुस्तक लिखा हुआ है, उससे रिलेटेड भी यहाँ पे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हो सके तो आप लोग को वो भी पढ़ लेना है अच्छे से, तो उससे आप लोग को प्रश्न कंफर्म पूछे ही पूछे जाते हैं। तो अगले वीडियो में आ, मैं आप सभी को लेकर के आऊँगा कि कौन कौन से पुस्तक लिखा हुआ है और जो भी राइटर है वो कौन राइटर है कौन से पुस्तक के, और ये सब सारे रिलेटेड मैं अगले वीडियो में लेकर के आऊँगा। जो अगला प्रश्न है कि देश का प्रथम राष्ट्रपति होने का गौरव किस व्यक्ति को प्राप्त है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को है। और पठित पाठ के आधार पर बतावें कि किस व्यक्ति को विलायत से जाने पर हिंदू धर्म के अनुसार प्रायश्चित करना पड़ा था, तो महात्मा गांधी को। और ची-, चिदाभिलाष के किस लेखक की रचना है, तो डॉक्टर संपूर्णानंद की है। तो आप लोग यहाँ पे बताइएगा कि आप लोग को किस प्रकार का यह क्वेश्चन लगा, और यदि आप लोग चाहते हो कि आगे मैं इसी तरह के आप लोग के बीच हिंदी का क्वेश्चन लेकर के आऊँ तो आप लोग हमें कमेंट कीजिए, ताकि मैं आगे और आप लोग के बीच ये वीडियो लाने का कोशिश करूँगा। तो यदि आप लोग का ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आज का ये वीडियो जो भी आप लोग को प्रश्न मैंने आप लोग को यहाँ पे दिए, और यदि आप लोग को देखना पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ हमको बताइएगा कि आगे हिंदी का वीडियो लाया जाए या नहीं। तो इसी के साथ यदि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।